पूफ है अग्जिए है रॉड जैन विल्कम बैक टो चैनल सिराश्यक डेज अच बाँड वैल्याईशन का लेक्चे नमर से के नोगा जिसे हम कवर करेंगे नय पॉइंट्स आफ बाँड वैलुएशन स्टार्ट करेंगे अचिस बाँड़ प्रीवेस लेक्चर में हमने बॉन्ड वेलेशन स्टार्ट कर दिया था अगर आपको याद हो दो बॉन्ड वेलेशन का फॉर्मिला आए प्लस एमपी प्ली आई एफ राबर यही था कुशन आपके साब ने आज टेबल में भी आएगा अब टेबल में क्यों आ रहा है उसका रीजन में एक्स्पेट करता हूँ पढ़ो यह कुशन अपी एस यू फर्म वांस टू इशू बॉन्स अन वेरियेबल कुपन रेट्स वेरियेबल कुपन रेट्स मतलब अलग-लग कुपन रेट्स यू अंड आज बॉन्स पर बॉन, लाइफ कितना है? एट येर्स, कूपन रेट्स, फर्स्ट टू येर्स के लिए 6%, थर्ड और फोर्थ येर के लिए 8%, फाइट से लेके एट येर के लिए 9%, अब तक जितने सम्स किये थे, उसमें कूपन रेट्स कितने भी साल के लिए हो, फिक्स होता था, तो हम डाइट लिए इंट्रेस क्याल्कूलेट करते थे, पीवी आई एफ ये लिखते थे, सबका टूटल, ग्राइट टूटल करते थे, कल बदा आथा, एक उर्पे काल भी पाथ साल में कितना हो जाता है, तो 10% क्या हो गया, रेट आफ रिटन, मतलब वैल्यू फॉर मनी, आज एक रुपे है, तो 10% मिल रहा है, तो एक साल के बाद कितना, दो साल के बाद कितना उसका वैल्यू होगा, वो निकालना है, रिटर्स निकालना है, 10%, you are required to advise the firm on the issue price, if the bond matured at a premium of 5%, premium of 5% मतलब, आज तका ज्यादा मिलेगा न, market price कितना हो जाएगा, तो आज bond का वैल्यू कितना है, 5% premium, तो 100 का 5% पाच रुपया आएगा, तो market price कितना हो जाएगा, और ये समझा, पक्का चबएगा, तो solution स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला मैं face value लिग दूँगा, तो face value कितना है, 100, interest अलग-अलग-अलग-अलग है, market price, 105 है, अलग-अलग नहीं है, and 80 years के लिए, और rate of return कितना है, 10%, 10% मतलब 0.1, और अपन जब PVIF निकालते हैं, तो 1 प्लस 1 अपॉन आर होता है, तो 1 अपॉन 1 प्लस 0.1, 1 अपॉन 1 पॉन पॉन अर ये समझा, पक्का न, चलिए, years में, कितने साल का calculation दिखाना है, बराबर, interest is always calculated on face value, तो पहले 2 साल में, interest कितना percent है, 6%, तो 100 का 6% 6 रुप्या, बराबर, फिर, थर्ड और फोर्थ येर में कितना percent, 8% है, तो 100 का 8% मतलब 8 रुप्या, हाँ, अरे समझा, फिर, 58 येर, तो 100 का 9% 9 रुप्या, बराबर है, अरे समझा, अब discount factor, कितना percent, 10% है, तो आप calculator निकालेंगे, calculator पे लिखेंगे, 1 upon 1 plus I, मतलब rate of interest, that is 1 upon 1 plus 0.1, 1 upon 1.1 होगा, ये तो समझा न, क्या किया है, उन्नती, तो calculator पे करो, और पहने year का value बुला, 0.9090, ये ही है, कल मैंने बदाया था, उसको memory में plus करने के लिए, आज memory में plus, नहीं करेंगे, क्यों, तो उनको accumulated value नहीं चलिए, हर बार interest बदल रहा है, इसलिए equals to, equals to ही करते जाने गया, equals to first year का value, फिर से equal to दबाओ, फिर से equal to दबाओ, equal to, equal to, equal to, समझ में आ गया, आठ साल के लिए equals to दबाने गया है, तो आठ साल का पैसे का कीमत, ये भाई, पहले साल एक उर्पे का भाई हो जाए, नब्य पैसे, फिर हो जाएगा 82 पैसे, फिर 75 पैसे, ऐसे साल बढ़ते जाएगा, और पैसे का कीमत घटते जाएगा, इसे discounting factor कहते हैं, कितना percent discount factor था यहाँ पे, 10 percent, समझा, कल के sum में क्या होता था, कि interest common रहता था, तो आप इन सब का total रहते थे, memory में plus करते थे, और जो भी interest रहता था, directly इसके साथ, total के साथ, multiply करते थे, बढ़ यहाँ पे ऐसा, क्यों नहीं किया, विकास interest का जो value है, वो हर बार बदल रहा है, और जब interest बदलता है, तो table बनता है, अगर interest बदलता है, नहीं, करेंगे आज, वो भी sum होगा, बट यह बता रहा हूँ, जब interest बदलता है, तो आपको हर एक का, अलग-अलग-अलग-अलग interest, मन्दब discount factor से, multiplication करना है, अब interest into discount factor, तो आपका जो formula का first part है, वो आएगा, I into P V I F, A नहीं आया यहाँ पर, क्योंकि accumulated नहीं है, individual है, अब 6 into 0.9091, बराबर, 6 into multiply कर लो, अच्छा, और एक चीज़ करना, आपके लिए, अच्छा भी कर लो, फिर बादने बता दो, करते रो, डेड़ सो लगे या, नहीं ट्रिक सीखाने आ लाज, clear है, यहाँ दक, फिर multiply, multiply, oh, मेरा आगे तक आगे रहे, अभी 9 से multiply करो, आगे है मेरा, उन्हें नहीं बहुती है, चुटो, उन्हें तो लिखने वाले डारिक आंसर, देख दिया, अब इसका total करेंगे, मैंने यह already आप लोग को बताया था, अगर नहीं आपको याद है, तो आप क्या करने का, जब भी multiplication करते हैं, जैसे 6 into 0.9091, multiply कि आपको आंसर आए, 5.4546 आए, इसको memory में plus कर दो, ठीक है, फिर second multiplication कर रहे हैं, तो इधर मैंने कुछ on-off, कुछ भी नहीं किया, equal to अगेरा, कुछ नहीं किया, डारेक्ट लेगा, 6 into 0.8264, equals to, इसका अंसर है, 4.9584, इसको भी memory में plus किया, ऐसे सब का multiplication करनेगा, और जब हो जाएगा, तो MRC का बटन दबानेगा, तो इसका अंसर आए, मैंने दो किया था, दो का अंसर आए, 10.413, इन दोनों का टोटल आए, मुझे 10.413, आप करके चेक कर लो, आपको इन दोनों का टोटल ही रहेगा, तो जब भी आप ऐसा multiplication कर रहे हो, तो memory में plus करते रहो, तो इस जो grand total आपको करनेगा है, अलग से add करने की जरुवत नहीं है, समझा, मालूम था, डेड़ सो, सिखाया था, मैंने वापस सिखाया, मेरे को तो पैसा चीखाया, डेड़ सो, इधर मैंने अक्स्ट्रा पड़ा है, ये ना, इसका ऐसा ही है, ये समझ गया, जा करा है रहे, डेड़ नहीं आया तर, अब मैंने actual में, formula का first part का total ले लिया, formula क्या था, formula है, value of bond is equal to, P, V, I, F, A, A मतलब total, इसका total मेरे पास है, plus MP, MP मतलब, into PV, I, F, कौन से साल का, 8th year का, और 8th year का, PV, I, F, कितना है, मैंने बताया था ना, last year का value लिखते है, अल्रेड आपने इंदर लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, IP, V, I, F, का total कितना है, 51 point, ये इदर आ जाएगा, market price 105, कैसे आया, समझा, 100 रुपया था, 5% premium, तो 100 का 5%, 5 रुपया आएगा, premium इसमें add हो जाएगा, तो 100 plus 5, 105 और last year का value कितना है, अर ये समझा, चलिए, यहाँ पे आएगा, 51 point, 51 ये न, 51.9132, प्लेस, इनको multiply करो, देखो कितना आ रहा है, 105.4665, करो कितना आ रहा है, 48, 0.983, 25, वही मैं इसके लिए बोल रहा हूँ, बरोसा नहीं है, अब दोनों को plus कर लो, कितना है, 51.9132, प्लेस, 48.9825, यहाँ पे correction है, 100.8957, अब मैंने ये लिख दिया है, बड़ आप एक बाद क्रोस चेक करना, कि इसका टोटल कितना है, ठीक है, अगर चीए, तो अभी चेक कर लो, तो correction रहागा, तो कर दूँगा, एक जन फटा फट, इसका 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 टोटल ले लो, यह तो किसका calculator फटा फट चलता है, इधा तक का टोटल ले लो, इनकी इसमें, फटा बड़ आड़ करो, अधेको ना, 51.9132, यह क्या, चेक कर लो, क्या 41 है, हाँ, LCA2 तुम लोग, कर रहे हो ना, तनवी तो बड़ी हाँ, हाँ, वो कर रही है, करने दुसको, सुआम, आए कर दो, फटा पट चलता है, फटा पट काल्कुलेटर पे, 41 ही आ रहा है ना, देगा, अलताफ सर एकदम, कितना अलताफ सर? 40, 37, इतो 40, 1.37, 81 अदिखरा है मेरे को इदर, 81, ची रहे, कैसे, टी वाई के बच्चे रहे, तो फिर यह बड़ाबर है, यहां पर मिश्टेक है, 41.3781, ठीक है, उसमें इसको मंटिप्लाई कर रहे हैं, तो आपको आ रहा है, देखो मंटिप्लाई करके, 25 आ रहा है, बोल रहा हूँ, तो यह अगर 25 आ रहा है, एक बार करके, चेक कर ले रहा हूँ, वह यह आ रहा है, अभी पॉइंट के साथ, खेलना होबा, मैंने अंसर दीखा भी नहीं, जो है वो है, 25 यह ना, अब इन दोनों को प्लेस कर लो, 36 अभी राइट है न फिर, समझ में आ गया, मतब यहाँ पे एक कर्रेक्शन खाली, टोटल में मिस्टेक है, दन है, पक्का, आपके उपर शुड़ रहा हूँ है, मैंने कंसेट एक्स्प्रेंट किया है खाली, ओके, चलिए, बढ़ेंगे, next, कदम लिमिटेड, हाज इसू, डिबेंचर, वित अ फेस्ट वाली आफ रुपीज, वेरिग अ इंट्रस फेक्टर, पर अनम, मैचुरिंग, आफ्टर शिक्स यर, अट, हजार का चीज से, हजार में मैचुर्ड होने, मतलब मार्केट प्राइज भी हजार ही रहेगा, कितने साल में, 6 साल में, एक्सपेक्टर रेट अफ रिटर्न औन इन्वेस्ट्मेंट कितना परसंट है, शुट दा इन्वेस्टर बाई, दे डिबेंचर, इफ दे करन मार्केट प्राइज अफ दे डिबेंचर इस 13 इन्वेस्ट, तो उसको अपने बताना पड़ेगा, कि भाई करना है कि नहीं करना है, चीक है, वो लास्ट का डिसीजन रहेगा, अभी के लिए, फेस फ़ली कितना, बराबर, इंटरेस्ट कितना, 12%, अट पार बोला है, मतलब मार्केट प्राइज भी हजार ही रहेगा, इंटरेस्ट है 12%, रिटेन है 15%, 15% का मतलब 0.1, 1 अपाउन 1 प्लस 0 पाउन, तो 1 अपाउन 1.15 होगा, और यह कितने साल तक चलेगा, अभी accumulated वाला आएगा, टेबल बनाने की जरूरत है क्या, तो यहाँ पे formula में substitute करते, value, एंटरेस्ट, P, V, I, F, A, प्लस MP, P, V, I, F, क्या करना है calculator पे, 1 अपाउन 1.15, बराबर, 1 डिवाइड बाई 1.15, देखो क्या answer आ रहा है, memory में plus करो, फिर equals to the above, memory में plus करो, ऐसे कितने साल के लिए करना है, 6 साल के लिए, और जो छटे year का value है, 6th year का value, वो बता दो मुझे, 0.423, यह कौनसे year का value है, 6th year का, उसे कहते है, P, V, I, F, ठीक है, अभी, memory recall करो, MRC, 3.884, यह समझा, accumulated value, आपने क्या किया, कि आपने जितना भी equal किया, जितने भी साल के लिए किया, उसका total इदर लिखा, क्यूंकि हर बार interest common रहता है, तो जब भी interest common होता है, तो आप grand total से directly multiply करते हो, यहाँ पर interest कितना percent है, 12%, 1000 का 12% 120 आएगा, तो interest आएगा 120, उसको multiply करेंगे इससे, market price है तुमारा कितना, market price है 1000, उसको multiply करेंगे इससे, बराबरे, चब यह check कर ले जाए, समझाना क्या कर रहा हो, कल यह सारी चीज़ें हमने की हुए, already, 123.7845 आ रहा है, एक बार चेक करना, 44 हो रहा था न, recurring, 45 हो गया, plus 1000, 0.4323, सेम, अब इसको इससे multiply, इसको इससे multiply करेंगे, तो इसका answer आ रहा है, 454.14, और इसका आ रहा है, 432.3, 1000 से multiply करेंगे, तीन डिजिट आगे आ जाएगा, इधर multiplication simple रहा है, दोनों को plus करेंगे, 886.44, 6 साल के बाद, अगर मैं 1000 रुपया डिवेंचर में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो मेरे bond का value कितना होने वाला है, 8 साल के बाद उसका value 800 होने वाला है, अगर आज मुझे उसका 1300 रुपया मिल रहा है, तो मुझे वो खरीदना चाहिए कर नहीं खरीदना चाहिए, 800 रुपया अगर मैं को 6 साल में दे रहा है, और वो ही चीज मेरे को 1300 रुपया दे रहा है, तो खरीदना चाहिए क्या, नहीं खरीदना चाहिए, बात समझ में आया, clear है, चलिए, बढ़ेंगे next sum की तराफ देखते क्या है, Tiger Limited has issued debenture, face value कितना है, 100, bearing interest कितना percent, 10% per annum, मैं शुट कितने साल में, 6 साल, at, at par का मतलब क्या हुआ, same value, expected rate of return on the investor कितना percent है, should investor buy the debenture rate, the current market price of the debenture 81 है, चलो चेक कर लेते, face value 100, market price, interest, returns, कितने साल के लिए, same calculation करेंगे, अब ये 15% इधर भी था, 6 साल इधर भी था, तो ये value दो same ही रहेगा, समझ में, ख़ली interest बदलेगा, 100 के उपर कितना percent interest, 10 रुपया आएगा, 100 का 10% दस ही आएगा, add पर मतलब इधर 100 आजाएगा, तो 10, देखो बाकी तो same ही है, हाँ, plus किया, इसका value कितना आ रहा है, उधर कितना आ रहा है, खरिदना चाहिए, समझ में आया, clear है, अरे समझा, done with the sum, clear, next, मैं ध्यान दे, सब लोग को बोल रहा है, ध्यान दो, समझ ही आ रहा है, ध्यान दे, monkey, monkey limited has issue, fully convertible debenture, इता base value of 1000, पर आस, क्या बिड़ा सरदी, अच्छा होता है ये उमर में, खासी हो रहा है, नहीं, आगे वाली उमर में होता है, ध्यान दे, क्या है ये, monkey limited, नहीं तु ध्यान, समझा ध्यान, तो अपने उपर मतल ये सब चीजे, तु ध्यान दे, monkey limited, issue fully converted debenture, face चाली कितना, 1000, with, coupon rate कितना परसेंट, per annum, which will be converted in, 25 equity shares of 10 each, at end of 9 years, find out the value of debenture, if expected rate of return, of an investor is, 10%, ये 5 नहीं है, ये percentage का sign है, ठीक है, मैं रहाद है, percentage का ही sign रहेगा, 10% है, ठीक है, and expected market price, on one share, after 9 years, market price, एक share का कितना दिया है, अपने बस, कितने shares आने वाले, ठीक है, चाली, face value, face value, ठीक है, face value, coupon rate, coupon rate, coupon rate, 12%, बराबर है, rate of return, कितने साल के लिए, कितने साल के लिए, 0.1, PVIF, हजार का 12% calculate करो, 120, कितना percent है, 10% है, तो 10% जड़ा calculate करो, कितने साल के लिए, 9 साल के लिए, कैसे calculate करोगे, 1 upon 1 plus 0.1, यानि कि 1 upon 1.1, equals to, equals to, equals to, equals to, 9 साल के लिए, calculate करो, और 9 साल का value बोलो, 42, कि 9 साल का value है, memory में plus किया, recall कर लो, बराबर, ये 9 येर का value, यहां तक clear, अरे हां, कुछ doubt इसमें, market price, 1000 क्यों लिखा, market price 1000 क्यों लिखा, very good, किसी ने बोला इदर से, उन्नती, अपने को maturity value जो है, वो बोला नहीं है, अपने क्या जम्शा लगाया है, कि उसका maturity value क्या रहेगा, at par, समझाए, इसलिए वहां पे अपने कितना लिखा है, 1000, multiply किया, इसका value लिया, कितना 100 and, sorry, 1115.18, इसके बाद अपन इस, debentures को convert किसमे करने वाले, equity, shares में, बुला ना question में, कितने shares मिलने वाले, एक share का value कितना है, तो एक share का value कितना हो गया, 44 point, जबकि इदर एक share का value कितना दिया है, तो क्या करना चाहिए, debenture खरीदना चाहिए गया, समझा, इसे अब तक, directly debenture का code दिया जाता था, बट इदर, debentures को convert किसमे कर दिया है, equity shares में, और एक equity share का value दिया है, तो मैंने क्या किया, जो भी मेरे debenture का code आया, 25 share के लिए आने वाला है, तो एक share का value कितना, और फिर बाद में comparison किया, समझाए, पका, चलिए, मेरे इसाब से आज इतना ही है, येस, आज इतना ही है, next lecture में कुछ नए समस करेंगे, होपली वीडियो पसंद आया, तो प्रिस वीडियो को like कर देना, friends group में share करना, चैनल को subscribe करना, ठाहिए for watching the वीडियो,